नमस्कार। आज राष्ट्रपति भवन में पद्म पुरस्कार सम्मान समारोह के दौरान एक दिलचस्प सियासी तस्वीर देखने को मिली।
यूपी के पूर्व सीएम और समाजवादी पार्टी के संस्थापक दिवंगत मुलायम सिंह यादव को मरणोपरांत पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया।
इसको रिसीव करने मुलायम सिंह के बेटे अखिलेश यादव कार्यक्रम में पहुँचे। यहाँ वो वक्त भी आया जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अखिलेश यादव का आमना सामना हुआ। दोनों ने एक दूसरे का अभिवादन किया।
इसके बाद अखिलेश आगे बढ़े और उन्होंने राष्ट्रपति के हाथों पद्म विभूषण अवार्ड रिसीव किया। मुलायम सिंह को पद्म विभूषण सम्मान देने का ऐलान गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर हुआ था। पद्म पुरस्कारों में नेताजी के नाम की घोषणा का समाजवादी पार्टी ने स्वागत भी किया था।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।